हेई गाइस तो आज हम सीखेंगे इस तरीकी की ड्राइंग बहुत इजीली कैसे कॉंप्लिट किया जाए तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो पहले में मस्किन टिप चीप कर लिए इसके बाद में तरह वाइट मिक्स करके इसका की लाइट कि अप्रोड शेट कर लिए और जा अपले हो जाने के बाद में थोड़ा इस्मूथ सेड़ लाने के लिए अच्छे से ब्लेंड कर लिया और अच्छे से blend हो जाने के बाद में dark blue में थोड़ा सा black यूज़ करके में उपर की side और भी dark कर लिया और इसके बाद में white यूज़ के आओ हुँ moon के outside area को थोड़ा highlight दिखाने के लिए पर इस painting को अच्छे से सुख जाने के बाद में masking tape को उठा कर में white color से पूरे moon के area को cover कर लिया और अच्छे से cover हो जाने के बाद में white में हलका सा black mix करके में gray color tire कर लिया क्योंकि moon के area को थोड़ा realistic दिखाना था और gray color अच्छे से apply हो जाने के बाद मैं white color से हलका सा highlight कर दिया और इसके बाद नीचे कुछ tree add करना था इसके लिए मैं dark green में थोड़ा सा black यूज़ करके मैं नीचे के tree को complete कर लिया और इस type के tree को थोड़ा realistic look देने के लिए आप लोग brush को थोड़ा फैला लीजिए और अच्छे से फैल जाने के बाद में tree का leaf को complete कर लिजिए मैं इस technique को यूज़ करके दो चार tree को और add कर लिया और यह सेम टेक्निक यूज़ करके मैं white color की मदद से tree की ओपर snow भी add कर लिया अगर आप लोग देखी पा रहा हूँ snow की बज़ा से मैं इस drawing को कितना ज्यादा awesome look दे पा रहा हूँ और यह snow complete हो जाने के बाद में sky में stars दिखाने के लिए में white color का यूज़ किया हूँ तो guys आप लोग जरू कमें सेशन में बताना आप लोगों को यह पहला tutorial वीडियो कैसे लगे अगर ज़रा सा भी helpful लगे तो एक like ठोक के जाना चैनल पे नहीं तो subscribe करके जाना तो guys मिलता हो किसी ऐसे ही tutorial वीडियो में तब तक के लिए bye and thanks for watching कर दो कर दो कर दो